नमस्कार सभी साथियों को एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel study material for exam पर तहे दिल से हार्दिक स्वागत है साथियों। तो यानी BSTC COLLEGE ALLOTMENT हो चुका है और मैंने टेलीग्राम पे भी न्यूज़ डाल रखी है और यूट्यूब पे भी डाल दी गई थी। फिर पहले कॉलेज अलॉटमेंट हो गया, कैसे डाउनलोड करना है, सारी बातें कर सकती है। अब हम बात कर रहे हैं कि जिन को कॉलेज नहीं मिली है उनको क्या करें और जिनको कॉलेज मिल चुकी है वो क्या करें। तो जिनको कॉलेज मिल चुकी है, मैंने पिछले वीडियो में बता दिया गया है कि ऑनलाइन रिपोर्टिंग कैसे करनी है, यानी आपके जो सोलह तारीख से जो अट्ठाईस सत्ताईस तारीख तक बीच में जो रिपोर्टिंग चलेगी, वो ऑनलाइन दस्तावेज़ जमा कराना है, फिर हार्ड कॉपी वगैरह वो वापस कॉलेज में ले जानी है, कॉलेज में फ़ीस जमा करवानी, वो ऑनलाइन फ़ीस जमा करवाने के बाद कॉलेज में वो फिजिकली रिपोर्टिंग भी देनी है वापस, वो वो होना चाहिए। और जिसको कॉलेज पसंद नहीं है और कॉलेज अपवर्ड करना, अपवर्ड मूवमेंट करवाना चाहते हैं, कॉलेज चेंज करवाना चाहते हैं, तो वो भी हो जाएगी। उसका भी ऑप्शन आपके यानी अट्ठाईस के बाद में आने वाला है। एक बार कॉलेज रिपोर्टिंग होने के बाद में ही अपवर्ड मूवमेंट होता है, यानी तो उसके बाद में कर लेंगे। अगर आपके फर्स्ट कॉलेज मिल चुकी है, जो है आपने फर्स्ट कॉलेज चॉइस की है और वही मिली तो अपवर्ड मूवमेंट नहीं होगा। अगर आपने सेकंड कॉलेज मिली है और आप फर्स्ट में जाना चाहते हो तो वही हो सकता है। अपवर्ड मूवमेंट का मतलब होता है कि ऊपर से नीचे, यानी जैसे चार नंबर कॉलेज मिली है और आपको पाँच नंबर कॉलेज, जैसे चार नंबर कॉलेज मिली है तो तीन दो एक में आप जा सकते हो, ना कि पाँच कॉलेज में, पाँच नंबर कॉलेज में आप जा सकते हो। समझ में कहने का तात्पर्य समझ गए आपके, ठीक है। और तो बाकी डिटेल्स भी मैंने अपवर्ड मूवमेंट की एक अलग से वीडियो लाऊंगा जब ऑफिशियल साइट निकल खुल जाएगी इसकी अपवर्ड मूवमेंट की। आज हम बात करने कट ऑफ यानी बीएसटीसी अलॉटमेंट के लिए जो आ, कितने नंबर तक अभ्यर्थियों को जो कॉलेज मिल चुकी है, तो उसकी चर्चा करने वाले हैं अगले एक दो मिनट में। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब कीजिए, पास में बेल आइकन कॉल पर क्लिक कीजिए ताकि आगामी जो भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है आपको इस चैनल पर मिलता रहे। और जिनको नहीं मिली है वो कितने नंबर तक है कि अब सेकंड लिस्ट है और थर्ड लिस्ट है वो बढ़ने की संभावना है, कब तक आने की लिस्ट संभावना है और कितने नंबर तक अब जिनको कॉलेज मिल चुकी है और कितने नंबर अब और बढ़ेंगे, ताकि हमारा भी ऐसे उम्मीद है कि कॉलेज आ सके। और आपके जितने भी सवाल डाउट्स हैं तो आप कमेंट में ज़रूर कीजिए, मैं आशा करता हूँ सारे के सारे कमेंट का जो आंसर देने की कोशिश करता रहूँगा साथियों। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलो स्टार्ट करते हैं। देखो बात कर रहे हैं बीएसटीसी, मैंने जो आंकड़ा <clears throat> एकत्रित किया था, ठीक है, तो उनसे पूछने के बाद ये आंकड़ा तय हुआ, जितने भी फ्रेंड्स वगैरह है उनके कॉलेज अलॉटमेंट मिली है, कितने साथी है उनका मैसेज है कि इन इनको कॉलेज मिल गई है, तो ऑफिशियल कोई कट ऑफ है नहीं। बाकी मैं आपको बता दूं अंदाजे के आसपास पे ऐसे जो तीन सौ पिचासी के आसपास है उनको कॉलेज मिल चुकी है हंड्रेड परसेंट, उनको जैसे मिल गई थी और उनने पहले तो फर्स्ट कॉलेज चॉइस कर दी अपने चॉइस का आधार पर, फिर ऑल राजस्थान कर दिया। उसके अकॉर्डिंग जैसे ऐसी की सबसे पहले बात कर लेते हैं तीन सौ पिचासी के अंदर ऐसी जो मैं मेल्स की बात कर रहा हूँ, फीमेल की पाँच दस नंबर पीछे ही रही थी ना, ज़्यादा नहीं रही थी। बाकी मैं कहीं में समथिंग समथिंग पास में ही, बाकी मैं <clears throat> कम ही रही थी पाँच दस नंबर। तो ऐसे भी तीन सौ पचासी के आसपास कॉलेज मिल चुकी है, ऑल राजस्थान किया होगा। और एसटी के अंदर तीन सौ अठहत्तर नंबर है ना, उनको हंड्रेड परसेंट कॉलेज मिल गई, उनको कॉलेज अलॉटमेंट मिल गया है और वो ऑनलाइन रिपोर्टिंग करवा सकते हैं। तीन सौ अठहत्तर वालों को भी मिल गई। अब कईयों के तीन सौ अठहत्तर ऐसे भी मत सोचना कि तीन सौ अठहत्तर मेरे भी थे, तीन सौ अठहत्तर इनके भी थे, लेकिन किसी तीन सौ अठहत्तर वालों को मिल गई, किसी को नहीं मिली। तो वो होता है उम्र के आधार पर, यानी तीन सौ अठहत्तर दोनों का है अगर अब तो उनको कॉलेज सबसे पहले उनको मिलेगी जिनकी उम्र ज़्यादा हो, तो जिनकी एज एज क्राइटेरिया के हिसाब से जिनकी एज लिमिट वो ज़्यादा है तो उसके हिसाब से तीन सौ अठहत्तर वालों को कॉलेज मिलेगी।
ओबीसी में 400 प्लस 400 आसपास है ना, तो उनको कॉलेज मिल गई। 401 वाले के मैसेज आया कि सर मेरे 401 है और मेरे को कॉलेज मिल चुकी है, तो 400 वालों को कॉलेज मिल चुकी ओबीसी वर्ग के अंदर। और इसकी फीमेल की बात करें तो आसपास 400 ही है, ज़्यादा कुछ इफेक्ट नहीं है। एमबीसी की बात करें, हाँ एमबीसी में लड़कियों के बीच डिफरेंट रहा, 400 एमबीसी प्लस है तो उनको कॉलेज मिल गई है। बात करें अब तीन सौ छियासठ है ना, ये ये फीमेल के यानी तीन सौ छियासठ के आसपास एमबीसी वर्ग की जो लड़कियां हैं फीमेल्स है उनको भी कॉलेज मिल गया तीन सौ छियासठ, यानी इनकी कट ऑफ बहुत कम गई। ई डब्ल्यू एस की बात करें तो तीन सौ पंचानवे, ई डब्ल्यू एस ओ बी से थोड़ी सी कम है, जनरल से कम है, तो तीन सौ पंचानवे के आसपास प्लस इनको कॉलेज मिल चुकी है, अलॉटमेंट आ चुका है। और फीमेल की बात करें तो तीन सौ छियासठ अंकों के आसपास इनकी कॉलेज अलॉट हुई है। और जनरल की चार सौ पाँच है कॉलेज, जिन्होंने और राजस्थान कर रखा जनरल में है तो उनको चार सौ पाँच प्लस है या चार सौ पाँच के आसपास है, तो उनको कॉलेज अलॉट हुआ है। अब देखिए बाकी यही है, बाकी फीमेल्स की कट ऑफ मेल्स के बराबर ही रही, बाकी M B C E W S की कट ऑफ है कम गई फीमेल की, इस हिसाब से तीन सौ छियासठ छियासठ है। अब बात करें यानी आपके छब्बीस तारीख तक जो फीस चलेगी, सत्ताईस को रिपोर्टिंग, अट्ठाईस तक की लास्ट डेट ये आपकी रहेगी ऑनलाइन फिजिकल वाली रिपोर्टिंग की, ठीक है। और उसके बाद में पाँच दिन डेट वगैरह गवर्नमेंट फिक्स है कि पाँच दिन बढ़ने वाले हैं रिपोर्टिंग के, तो पाँच दिन वो बढ़ जाएंगे। फिर अपवर्ड मूवमेंट चलेगा, अपवर्ड मूवमेंट के बाद में अगर लिस्ट खाली रहती है, हंड्रेड परसेंट लिस्ट खाली और सेकंड लिस्ट तो हंड्रेड परसेंट आएगी, तो सेकंड लिस्ट आने की संभावना है। तो उसमें डिफरेंट कितना रहता है मैं आपको बताता हूँ। ज़्यादातर मेरे अनुभव के अकॉर्डिंग ज़्यादातर डिफरेंट नहीं रहता, एक से दो क्वेश्चन का डिफरेंट रहता है हर कट ऑफ के अंदर, यानी फर्स्ट लिस्ट से सेकंड लिस्ट में जाते हैं तो एक या दो लिस्ट होगा जो डिफरेंट रहने वाला है। और खींच के खींच आप मान के चलो बहुत ही ज़्यादा अगर हो तो तीन नंबर, इससे ज़्यादा बिल्कुल तीन क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ, तो फिर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग तीन नंबर मान लो आप, यानी दो क्वेश्चनों के आप देख लो तीन दूनी छः, यानी छः से आठ नंबर के बीच में कट ऑफ बढ़ने की पूरी संभावना है। जैसे अभी ओबीसी की कितनी रही चार सौ के आसपास, तो छः से आठ दस मान लो, यानी तीन सौ नब्बे प्लस है ओबीसी के अंदर, मेल के अंदर, तो वो भाई उम्मीद करो तीन सौ नब्बे प्लस है, उनको उम्मीद करनी चाहिए कि हाँ वेट करना चाहिए, आपको कॉलेज मिलने की संभावना है और राजस्थान कर रखा है तो। बाकी तीन सौ नब्बे से कम मुझे बहुत कम उम्मीद है तीन सौ नब्बे से उनके मिलने वाली है। बाय the way अगर तीन क्वेश्चन हो जाए, तीन तरीके नौ, तो मैंने दस नंबर के हिसाब से तीन क्वेश्चन के हिसाब से मैंने आपको देखो बता रखी है। बाकी बेसिकली ये होता यही है कि एक से दो क्वेश्चन यानी बोले तो छः नंबर, तो छः अंक कट ऑफ आगे पीछे रहती है फर्स्ट किस फर्स्ट लिस्ट से सेकंड लिस्ट के अंदर। तो सेकंड लिस्ट आपके मान के चलो फरवरी मिड तक आएगी, क्योंकि काफ़ी टाइम तक ये चलेगी, पाँच दिन ये चलेगी, अट्ठाईस तक तो ये है ओनली, और अट्ठाईस के बाद में पाँच दिन डेट बढ़ जाएंगे, फिर कॉलेज अपर पार्ट मूवमेंट, उसके बाद में कॉलेज वापस सीटें खाली खाली कहाँ हैं उसके हिसाब से लिस्ट कैटेगरी के हिसाब से वापस पंचायत शिक्षा विभाग लिस्ट निकालेगा, फिर उसमें वापस रिपोर्टिंग करवाएंगे, रिपोर्टिंग करवाएंगे, वो एक महीने चलेगी, मतलब मतलब जनवरी जनवरी लास्ट तक वो चलेगी। फिर फरवरी मध्य तक वापस उम्मीद है अगर सीटें खाली रही तो तीसरी लिस्ट आएगी, बाकी कोई संभावना उसकी नहीं है। फिर एक वेटिंग एक दो निकाल देंगे, एक एक आध वेटिंग निकाल देंगे तीसरी लिस्ट के रूप में, और उसमें एक दो कोई सीटें बाकी रहेगी तो बची, बाकी ज़्यादातर सीटें हंड्रेड परसेंट सेकेंड लिस्ट में भर जाती है, ठीक है। तो सेकंड लिस्ट तो फिक्स है, आएगी, जब भी आएगा आपको टेलीग्राम पे मैसेज भेज दिया गया, टेलीग्राम के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ से जुड़ जाइए। और इसी के अलावा और भी आपके मन में कुछ B S T C D L Ed से संबंधित कोई भी डाउट है तो मैं आशा करता हूँ मेरे कॉन्टैक्ट नंबर, व्हाट्सएप नंबर दे रखे हैं, वहाँ पे आप मैसेज कर सकते हो, टेलीग्राम से जुड़ सकते हो, इंस्टाग्राम से, फेसबुक से, कहीं से भी जुड़ सकते हो, आप मैसेज कर सकते हो। मैं कोशिश करता रहूँगा कि आपकी सारी की सारी पूरी की पूरी मैं सहायता कर सकता हूँ। मेरी दरवाज़ा जो जितनी भी सहायता होगी आपकी हंड्रेड परसेंट सहायता करता रहूँगा साथियों। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जय हिंद, मिलते हैं आपको अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।